नमस्कार, NewsClick में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम इतिहास के पन्ने मेरी नज़र से। हिंदुस्तान के राजनीतिक तौर पर जागरूक लोगों में एक सर्वे करवाइए, पूछिए क्या वे भारत के नागा समस्या के बारे में आपको पाँच मिनट का एक छोटा सा लेक्चर दे सकेंगे। मेरा अनुमान है दस में से सात कहेंगे हमें माफ कर दीजिए। ना सिर्फ Nagaland परंतु हिंदुस्तान के पूरे उत्तर पूर्वी क्षेत्र के बारे में जागरूकता बहुत कम है। मेरे हिसाब से हम हार्टलैंड के लोग कभी कोशिश नहीं करते हिंदुस्तान के केंद्र से दूर के राज्यों के बारे में कुछ जानने का। यहाँ तक कि दक्षिण के लोगों के बारे में या उनकी संस्कृति, वहाँ का खान-पान, हमारी अवेयरनेस बहुत कम है। राजनीतिक तौर पर भी इस रीजन का कोई खास स्ट्रेंथ नहीं है। अगर हम असम और सिक्किम के लोकसभा सीट्स की गिनती ना करें तो छह राज्य अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मिजोरम, मेघालय, Nagaland और त्रिपुरा के उनमें मात्र दस लोकसभा के मेंबर्स चुन के आते हैं। भारत का ब्लैंक पॉलिटिकल मैप अगर आप लोगों में बांट दें तो सब नहीं बता पाएंगे मणिपुर कहाँ है और मेघालय कौन सा है। पिछले महीने केंद्र का Naga insurgent group NSCN(IM के साथ किए गए सीज फायर एग्रीमेंट के 25 साल पूरे हुए थे। थोड़ा बहुत इसके बारे में आपको अखबारों में पढ़ने को मिला होगा, टीवी पर शायद ना के बराबर कवरेज हुई होगी, परंतु इस वाटरशेड इवेंट को समझना बहुत ज़रूरी है। उत्तर पूर्वी क्षेत्र में शांति बरकरार रखने के लिए, साथ ही विदेश में भारत की सही छवि प्रोजेक्ट करने के लिए नागा समस्याएं फिर से आउट ऑफ कंट्रोल ना हो जाएं, ये हमें देखना बहुत ज़रूरी है। तो वास्तव में भारत की नागा समस्या क्या है, ये कितनी पुरानी है, सबसे महत्वपूर्ण घटनाएं और मोड़ क्या रहे हैं, नागा लोग कौन हैं, वे अन्य लोगों से कैसे भिन्न हैं, उत्तर पूर्वी के लोगों से और देश के बाकी हिस्सों से। भारत में 1928-29 में साइमन कमीशन की यात्रा मुख्य रूप से उन प्रोटेस्ट से जुड़ी हुई है जिनके कारण लाला लाजपत राय की मृत्यु हुई थी।
10 जनवरी 1929 को साइमन कमीशन ने Kohima का दौरा किया। इस समय तक Naga Club एक राजनीतिक संगठन का गठन किया जा चुका था। इसकी स्थापना उन नागा लोगों ने की थी जिन्होंने प्रथम विश्व युद्ध में ब्रिटिश सेना में लड़ाई लड़ी थी। Naga Club के एक डेलीगेशन ने साइमन कमीशन को एक मेमोरेंडम सबमिट किया था। ये सेल्फ डिटर्मिनेशन की मांग करने वाले नागाओं का पहला राजनीतिक इनिशिएटिव था। मेमोरेंडम में सबसे महत्वपूर्ण पंक्ति यह थी, we should not be thrust to the mercy of other people who could never subjugate us, but leave us alone to determine ourselves as in ancient times. लेकिन मेमोरेंडम को स्वीकार नहीं किया गया। नागा हिल्स को excluded area under Assam declare किया गया। सीधे government of India act of 1935 द्वारा गवर्नर इस क्षेत्र को एडमिनिस्टर करते रहे 1947 तक। जिस समय भारत स्वतंत्रता हासिल करने के एनविल पर था, उस समय तक नागा नेशनल काउंसिल का गठन हो चुका था। अंगामी जापू फीजो एक उग्र नागा नेता थे और लोकप्रिय रूप से नागाओं के पिता के रूप में जाने जाते थे। फीजो ने 14 अगस्त 1947 को Nagaland की इंडिपेंडेंस की घोषणा कर दी। नागा नेशनल काउंसिल ने संयुक्त राष्ट्र और नई दिल्ली में उस समय की जो ब्रिटिश सरकार थी उसको भी इसके बारे में इंफॉर्मेशन दे दिया, लेकिन इस डिक्लेरेशन का कोई प्रभाव नहीं पड़ा। इसके बाद फीजो ने मई 1951 में एक प्लेबिसाइट कराया। उस एरिया में 99% लोगों ने इंडिपेंडेंट Nagaland को चुना। इस घटना के परिणाम स्वरूप स्वतंत्र भारत का पहला नागा insurgency और काउंटर insurgency का अध्याय शुरू हो गया। 1956 में फीजो अन्य नागा नेताओं के सलाह पर नागा हिल से भाग गए। वे पूर्वी पाकिस्तान, जो अब बांग्लादेश कहा जाता है, और फिर उसके बाद जेनीवा चले गए। उसके बाद वे ब्रिटेन में रहे, 1990 तक वहीं रहे जब उनकी मृत्यु हो गई वहीं। इस बीच भारत सरकार ने नागा विद्रोह को काउंटर करने के लिए armed forces special powers act 1958 enact किया ताकि सुरक्षा बलों को अधिक पावर्स दिए जा सकें। 1960 में नागा पीपल्स कन्वेंशन और नेहरू के बीच एक 16 सूत्रीय एग्रीमेंट पर हस्ताक्षर किए गए।
इस समझौते के परिणाम स्वरूप 1963 में Nagaland भारत का सोलहवां राज्य बन गया। इसके बाद राजनीतिक समाधान निकालने का गंभीर प्रयास किए गए। अप्रैल 1964 में एक शांति मिशन का गठन किया गया था और 6 सितंबर को विद्रोहियों के साथ agreement for suspension of operation पर हस्ताक्षर किए गए थे। परंतु प्रयास असफल रहा और insurgency चलती रही। साथ ही सरकारें भी कुर्सी पर बने रहे। दिसंबर 1963 से मार्च 1975 के बीच एक बार भी प्रेसिडेंट्स रूल नहीं लगाई गई Nagaland में। 1972 में केंद्र ने नागा नेशनल काउंसिल और कुछ अन्य विद्रोही समूहों पर प्रतिबंध लगा दिया। उन्हें Unlawful Activities Prevention Act of 1967 के तहत गैर कानूनी घोषित किया गया। 1975 में केंद्र, नागा नेशनल काउंसिल और एक अन्य गुट के बीच एक समझौता हुआ। इसे shillong accord के रूप में जाना जाता है और इसके शर्तों के अनुसार नागा समूहों ने भारतीय संविधान को स्वीकार किया और ओवरग्राउंड आने के लिए और साथ ही अपने हथियारों को सरेंडर करने के लिए वे सहमत हो गए। लेकिन चीन में ट्रेंड कुछ विद्रोहियों ने समझौते को स्वीकार नहीं किया और 1980 में National Socialist Council of Nagaland NSCN की स्थापना की गई। एनएससीएन के तीन सबसे महत्वपूर्ण नेता थे थुइंगालेंग मुइवा, इसाक चीसी सू और एस एस खपलांग। नागा हमेशा क्लैंस और ट्राइबल लाइंस के आधार पर विभाजित होते थे। नागा के 17 मेन ट्राइब्स हैं और 20 सब ट्राइब्स। इन डाइवर्सिटीज के कारण 1988 में एनएससीएन में एक बिल्कुल वर्टिकल स्प्लिट हो गया। प्रमुख गुट का गठन मुइवा और इसाक सू ने किया, इसीलिए यह फैक्शन हुआ NSCN(IM। दूसरे गुट का नाम एस एस खपलांग पर रखा गया, NSCM(K। जून 2017 में उनका निधन हो गया। 1990 में फीजो की मृत्यु के बाद नागा नेशनल काउंसिल में भी विभाजन हुआ था। फीजो की बेटी अदिन्नो जिंदा हैं और Nagaland में रहती हैं, वे 90 साल की हैं। 1988 के बाद जब एनएससीएन में स्प्लिट हुआ, उग्रवाद जारी रहा और इनिशियल सेटबैक्स के बाद सुरक्षा बलों ने इफेक्टिव काउंटर insurgency ऑपरेशंस किए।
दबाव में आने के बाद NSCN(IM ने दिसंबर 1997 में भारत सरकार के साथ सीज फायर समझौता किया। केंद्र सरकार और NSCN(IM ने युद्ध विराम में को उसको एक प्रभावी और क्लियरली इंप्लीमेंट हो उसके लिए 11 बुनियादी नियमों का एक सेट, उस पर एक एग्रीमेंट किया। सबसे महत्वपूर्ण बात यह थी कि NSCN(IM उग्रवाद नहीं करेगा, लेकिन आर्म्ड फोर्सेस नियमित गश्त करने के लिए स्वतंत्र होंगे। 2001 में जो सीज फायर एग्रीमेंट था वो बिना किसी क्षेत्रीय सीमा के बढ़ा दिया गया। 1997 के बाद से अगले 18 वर्ष युद्ध विराम समझौता ने Nagaland में रिलेटिवली शांति इंश्योर की। हम जानते हैं कि वर्तमान एनडीए सरकार 2014 में सत्ता में आई थी। 2015 में केंद्र और NSCN(IM इन दोनों ने एक फ्रेमवर्क एग्रीमेंट किया था जिसे सरकार ने ऐतिहासिक करार दिया। आपको याद होगा कि शिलोंग समझौते के खिलाफ 1980 में एनएससीएन का गठन किया गया था। एनएससीएन ने इन वर्षों के बाद भारत और म्यांमार के बीच एक सॉवरेन नागा टेरिटरी की मांग करते आई थी। 2015 के एग्रीमेंट में ये कहा गया, Both sides have understood each other's respective positions and are cognizant of the universal principles that in a democracy, sovereignty lies with people. Accordingly, the government of India and NSCN(IM, respecting people's wishes for sharing the sovereign power as defined in the competencies, reached an agreement on the 3rd of August 2015 as an honorable solution. 3 अक्टूबर 2019 तक डिटेल्ड पीस अकॉर्ड के लिए डेडलाइन निर्धारित की गई थी, लेकिन जिस बात पर सहमति बनी थी उस पर मतभेद पैदा हो गया। NSCN(IM ने अब आरोप लगाया है कि भारत सरकार 2015 के फ्रेमवर्क एग्रीमेंट की गलत इंटरप्रिटेशन कर रही है। सरकार और NSCN(IM के बीच का एग्रीमेंट 2017 से कड़वा होने लगा था। दरअसल केंद्र ने एक नए समूह से बातचीत करना शुरू कर दिया।
ये था एक साथ नागा विद्रोही संगठनों का एक संघ, Naga national political groups N N P G S Gs. Complication इसीलिए है क्योंकि N N P Gs N S C N I M की तरह अलग फ्लैग और संविधान या कॉन्स्टिट्यूशन की मांग नहीं कर रहा है। 2019 में केंद्र का दोहरापन तब स्पष्ट आया जब गवर्नमेंट ने NSCN(IM के साथ एक अलग समझौते पर हस्ताक्षर करने के लिए सहमति दी। एक तरफ तो एनएनपीजीएस से बात कर रही थी और दूसरी तरफ एनएससीएम से। इसमें एक कंडीशनल फ्लैग का उल्लेख किया गया जिसका उपयोग गैर सरकारी इवेंट्स के लिए किया जा सकता है, लेकिन संविधान का कोई जिक्र नहीं किया गया। NSCN(IM इस मांग पर अभी भी अडिग है। NSCN(IM को लगता है कि सरकार उसे दरकिनार करने की कोशिश कर रही है और एनएनपीजीज को नागा लोगों के प्रतिनिधि के रूप में बढ़ावा दे रही है। चाहे वो एससी जमीर जैसे लोग हों या अन्य नागा संगठन, ज्यादातर को लगता है कि केंद्र समझौता डिले करने की कोशिश कर रहा है। समस्या यह है कि संघर्ष विराम समझौता NSCN(IM के साथ था और इसके काडर को नाराज करने से शांति भंग हो सकती है। रिसर्जेंस ऑफ insurgency भारत अब अफोर्ड नहीं कर सकता है। जब फ्रेमवर्क एग्रीमेंट पर हस्ताक्षर किए गए थे तो लोगों को उम्मीद की किरण नजर आई थी। उन्हें लगा था कि अब ऐसी स्थिति होगी जहां नागाओं का बेहतर जीवन होगा, लेकिन वह उम्मीद और खुशी ज्यादा दिन नहीं टिकी। NSCN(IM ने बयानों से सीज फायर से पीछे नहीं हटने का वादा किया है, लेकिन क्या वे तब भी डिटर्मिन्ड रह पाएंगे जब उन्हें केंद्र के दोहरे टैक्टिक्स और हॉस्टिलिटीज का सामना करना पड़ेगा? क्या पर्सनालिटी ट्रेट्स नेशनल इंटरेस्ट्स पर हावी हो जाएंगे? नमस्कार।